केलो अब्रीवन वेल्कम टू माथ कैसे हैं आप लोग इस वीडियो में हम लोग कुसिए नमर सिकेंड सॉल कर रहें एकसाइस वन पॉइंट यसकुशन आपको बताना है basically एक आपको set given है set given है set को हम हमेशा capital letters में denote करते है और जो set है वो equals to है मतलब उसके अंदर जो elements है वो है 1, 2, 3, 4 5 and 6 ठीक है तो आपने insert करना है appropriate symbol और यहाँ पर दो symbol given है एक यह वाला और एक यह वाला in the blank spaces तो जैसे 5 और blank space given है और यह लिखा हुआ है इस blank space में आपने इस में से या इस में से इन दोनों में से कोई एक symbol insert करना है पहले मिन symbol इसका मतलब समझाता हूँ जब भी आपको ऐसा E type कुछ दिखाए देता है इसका मतलब होता है belongs to क्या होता है belongs to belongs to का क्या मतलब है कि जब यह sign किसी के बीच में आता है तो आपने बताना होता है जैसे for example मैं कहता हूँ यह पहले example देखता है 5 dash और A मैं आपसे पूछू क्या इस set में 5 मौजूद है तो आपको तो अगर मैं इसको थोड़ा mathematical term में आपको पूछू क्या 5 इस set को belong करता है तो आपको हो गए हाँ sir belong करता है तो basically 5 क्या इस set में present है मैं ऐसे बूलू normal English में या फिर मैं बूलू क्या 5 इस set को belong करता है mathematical में mathematical definition में तो आपके है तो हाँ sir ये belong करता है तो ये वाला sign किस चीज़ का होता है belongs to और इस पर अगर cross मार दिया जाए तो it does not belongs to तो आपने ये ही बताना है जैसे for example पहले वाले solution में आपने बताना है 5-a तो क्या 5 belong करता है एक हो तो obviously करता है क्योंकि 5-a set में present है तो इसका मतलब आप इसके बीच में कौन से sign लगा होगे आप belongs to का sign लगा होगे ठीक है अच्छा फिर मैं आप से पूछ वाच्छा 8 belongs to a तो आपको ओगे नहीं a set में a present नहीं है तो that means ये not belongs to का आप इस पर sign लगा होगे वो कैसे पहले belongs to का sign बनाओगे और इसको cross कर दोगे means not belongs to similarly क्या 0 belongs to a कर रहा है मतलब क्या 0 इस set में present है obviously नहीं है तो इसका मतलब 0 भी does not belongs to a 4 belong करता है obviously 4 भी belong करता है क्योंकि 4 इस set में present है तो 4 belongs to a 2 obviously 2 भी belong करता है क्योंकि 2 इस वाले set में present है और last में 10 क्या 10 belong करता है एको नहीं क्योंकि 10 a में present नहीं है तो क्योंकि a set में 10 present नहीं है that means 10 does not belong to a चीक है तो इस question को इस तरीके सा आप easily solve कर सकते हो तो आप मुझे please बताओ आपको इस वीडियो कैसा लगा comment करके share करके आप अपने दोस्तों को भी बोलिए कि इसे like कीजे like करें subscribe करें हमाने channel को share करें देखें इन वीडियो को और हमें बताएं कि आपको कैसा लगा कोई problem होती तो आप please हमें phone कर रहे सकते हैं description में हम लोगों ने phone number दिया है plus हमारा app का वी link आपको description में मिल जाएगा please आप हमारा app भी download कीजे thank you thank you very much